Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hello students. Now today we will learn about lesson number six, the ant and the pigeon. Listen, read and do. प्यारे बच्चों, आज हम टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं the ant and the pigeon, चूंटी और कबूतर की ये कहानी आज हम पढ़ने जा रहे हैं। Look at the picture, put the correct number in the circles to make a meaningful story. यहाँ पर आपको पिक्चर्स दिए हुए हैं, पिक्चर्स के ऊपर छोटे छोटे सर्कल है बच्चों, देखिए आप यहाँ पे इन सर्कल्स में आपको नंबर्स लिखने हैं। इस तरह से नंबर लिखने हैं कि इन पिक्चर्स के ज़रिए हम एक मीनिंगफुल स्टोरी तैयार कर सकें। तो सबसे पहले हम पिक्चर्स को देखते हैं। देखिए प्यारे बच्चों, पिक्चर्स आपके सामने हैं। यहाँ पर सबसे पहले पिक्चर कौन से आएंगी ये देखते हैं। तो प्यारे बच्चों, आइए स्टोरी देखते हैं। One day an ant fell into pond and could not come out. देखिए स्टोरी इस तरह से है कि एक दिन एक चूंटी पानी के अंदर गिर गई और वो बाहर नहीं निकल पा रही थी। अब इन पिक्चर्स में ऐसी पिक्चर कौन सी है जिसमें आपको ये दिखाई दे रहा है कि चूंटी पानी में गिर गई है और डूब रही है? देखिए, यस, वेरी गुड। तो यहाँ पर ये जो पिक्चर आपके सामने है ये पहली पिक्चर है। तो यहाँ पर हम नंबर देंगे वन। ओके स्टूडेंट, यहाँ पर हमने वन लिख दिए। Next, a pigeon sitting on a tree saw it and decided to help the ant. He threw a leaf into the pond. ये सब प्यारे बच्चों, एक पिजन जो उड़ रहा था, एक कबूतर, उसने देखा और उसने सोचा कि उसने डिसाइड किया कि क्या करना चाहिए, हमें एंट की हेल्प करनी चाहिए। तो इसने क्या किया, एक पत्ता तोड़ा दरख्त से और पानी में या पाउंड में डाल दिया। तो प्यारे बच्चों, इस तस्वीर को देखिए, तस्वीरों में आप कौन सी तस्वीर दो नंबर पे आएंगी जिसमें आपको पॉन्ड भी दिखाई दे रहा है और पिजन पत्ता तोड़ते हुए दिखाई दे रहा है। Yes, very good. तो यहाँ पर हम लिखेंगे two number.
Okay student, आगे देखिए। The ant climb onto the leaf and safely come out of the pond. Ant ने आराम से उस पत्ते पर चढ़ी और पॉन्ड के बाहर आ गई। तो ये आपने बिल्कुल सही बताया, ये पिक्चर रहेंगी ये जिसका नंबर रहेगा third. Very good. After a while a hunter saw the pigeon and aimed at it. उसके बाद ऐसा हुआ कि एक शिकारी आता है जो निशाना लगाता है पिजन के ऊपर, यानी कबूतर के ऊपर। फिर क्या होता है, देखिए ये ये नंबर आएगा four. Very good. Five number saw this and quickly climb up his arm and stung it. जैसे ही एंट ने, चूटी ने देखा कि शिकारी किसे मार रहा है, कबूतर पर निशाना लगा रहा है, चूटी ने फौरन उसके हाथ पे जंप की, क्लाइंब या चढ़ी और उसके हाथ पे डस लिया या काट लिया। तो ये आएगा five number. And last six is the hunter scream in pain, he missed his aim, the pigeon hear his scream and flew away. ये आएगा नंबर सिक्स। Very good. तो प्यारे बच्चों, इस तरह से हमने ये स्टोरी को नंबर देके कंप्लीट कर लिया है। आपको भी आपके टेक्स्ट बुक में से कंप्लीट करना है। मिलते हैं अगली वीडियो में। इससे पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हाँ बच्चों, इस स्टोरी को अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर कीजिए।